नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? इस वीडियो का जो टाइटल है इजराइल बॉर्डर्स थ्रू मैप। देखिए, ये जो पूरा वेस्ट एशिया का जो रीजन है ये काफी डिस्टर्ब्ड रीजन है। अक्सर कर यहाँ कुछ ना कुछ होता रहता है। और इजराइल की रिसेंटली एक पीस डील साइन हुई है यूएई के साथ, जिसको ब्रोकर कराया था डोनाल्ड ट्रंप ने जब वो राष्ट्रपति थे यूएसए के, अब वो नहीं है, बाइडन राष्ट्रपति बन गए। तो एक्चुअली में जो इसराइल है, आज की डेट में जो नक्शा है इसराइल का, जो कि यहाँ पे आपको लाल लाल में नजर आ रहा है, ये कैसे इवॉल्व हुआ, ये इसराइल का स्टेट बना कैसे, और प्रेजेंट जो इसकी मैप की कंडीशन क्या है, इसको मैं आपको बताऊंगा। एक एक्चुअली में एक तरीके की सीरीज है जहां पे वो जगहें जो बहुत ज्यादा न्यूज में रही हैं उनके नक्शों को मैं आपको बताऊंगा उनकी history के साथ। तो इससे जो आपकी ज्योग्राफी है और कुछ हद तक जो आपकी वर्ल्ड history है, दोनों स्ट्रांग होगी। तो आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, अगर आपको ये चीज थोड़ी सी अच्छी लगी तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, वीडियो को शेयर भी करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल करिए, चैनल को ज्वाइन कर लीजिए अगर आपको कुछ मदद मिल रही है मुझे हेल्प करने के लिए और वीडियोस को देखने के लिए। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको इस लेक्चर की पीडीएफ और मेरे द्वारा बनाई गई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। इंस्टाग्राम पे फॉलो करके आप अपने जेन्युइन डाउट्स पूछ सकते हैं। मैं सारे बहुत ज्यादा डिटेल में ना बताऊं, बट आपकी काम भर की प्रॉब्लम तो सॉल्व कर ही दूंगा। तो इसराइल की बात की जाए तो भैया कंट्री है एक वेस्ट एशिया में। यहाँ पे जो व्हाइट व्हाइट रंग का आपको इलाका दिख रहा है ना, ये है आपका एक्चुअली में Israel. Okay, this white white रंग का जो पूरा पूरा इलाका दिख रहा है। अब ये जो West Bank यहाँ नजर आ रहा है, ये जो गाजा पट्टी नजर आ रहा है, इनकी अभी करंट पोजीशन क्या है ये आगे इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो इसराइल है क्या? Basically this is a country, आप कह सकते हो स्टेट ऑफ इसराइल, क्योंकि बहुत सी कंट्रीज ने इसराइल को एज अ कंट्री रिकॉग्नाइज नहीं किया है। रिसेंटली यूएई के साथ जो पीस डील हुई है उसमें क्या हुआ है, इसराइल को एज अ कंट्री रिकॉग्नाइज कर लिया यूएई ने। तो भैया state of Israel is in Western Asia. ये पड़ता कहां पे? On the south eastern shore of Mediterranean Sea and the northern shore of Red Sea. तो देख लेते हैं भाई, यहाँ पे आपको मेडिटेरेनियन सी नजर आ रहा है, इस मेडिटेरेनियन सी के साउथ ईस्ट शोर पे पड़ता है आपका इसराइल, और ये आपको नजर आ रहा है रेड सी, रेड सी के नॉर्थ शोर पे पड़ता है इसराइल। ये जो वाटर बॉडी थी ना दोस्तों, ये वाटर बॉडी इसराइल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर इसराइल को एशिया के साथ ट्रेड करना है या इंडिया के साथ ट्रेड करना है तो जो भी इसराइल के शिप्स हैं वो यहां से पास होंगे। अब ऑब्वियस सी बात है, मेडिटेरेनियन सी से थोड़ी ना पास कराएगा शिप इसराइल, क्योंकि अगर मेडिटेरेनियन सी से पास कराता है तो सामान यहां से निकलेगा, यहां से निकलेगा और ऐसे घूमते हुए पहुंचेगा इंडिया। और अगर इंडिया सामान भेजना होगा तो सीधे सीधे रेड सी से निकाल के यहां से भेज देगा सामान। तो किया क्या था कि इजिप्ट ने ये वाली जो वाटर बॉडी थी ना, इसको 1967 में ब्लॉक कर दिया था, इस वाटर बॉडी को, जिसके चलते इसराइल और इजिप्ट के बीच में उस समय पे एक जंग छिड़ गई थी, जिसमें जॉर्डन इजिप्ट का साथ दे रहा था और मुंह की खाया था इन लोगों ने। उसके बारे में भी आगे बात करेंगे। फिर लैंड बॉर्डर्स देखे जाएं इसराइल के, तो लेबनान नॉर्थ में, सीरिया नॉर्थ ईस्ट में, जॉर्डन ईस्ट में, पैलेस्टीनियन टेरिटरीज दोनों तरफ है। तो एक तो आपको गाजा पट्टी मिलेगी वेस्ट में इसराइल के, और West Bank मिलेगा आपको ईस्ट में, और इजिप्ट मिलेगा साउथ वेस्ट में। भैया देख लेते हैं मैप पे, तो ये व्हाइट वाला हिस्सा इजराइल का है। ये जो व्हाइट वाला हिस्सा है इसके अगर आप वेस्टर्न साइड में देखो तो आपको दिखेगी गाजा पट्टी, ये ठीक है ना। उसके बाद अगर आप इस इजराइल के बीच में ईस्टर्न साइड पे देखिए तो आपको ये दिखेगा West Bank. अब वैसे तो West Bank में बहुत सी जगहों पे पेलेस्टीनियंस रहते हैं, लेकिन ज्यादातर ये जो West Bank का इलाका है ना, इसको इसराइल ने कब्जा करके रखा हुआ है। नॉर्थ में जाएंगे इसराइल के तो आपको लेबनान नजर आएगा। लेबनान का ये जो पोर्ट है बेरुत, यहाँ पे एक बहुत बड़ा ब्लास्ट हुआ था रिसेंटली, जिसकी इमेजेस बहुत हद तक कवर की गई थी मेन स्ट्रीम मीडिया पे, मैंने भी आपको ब्लास्ट की इमेज दिखाई थी। साथ साथ इसराइल का ये वाला जो बॉर्डर है सीरिया के साथ, इसको आप बोलते हो Golan Heights. Golan Heights से रिलेटेड ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। और ईस्ट पे पड़ता है जॉर्डन, साउथ वेस्ट पे पड़ता है सिनाई पेनिनसुला जो कि पार्ट है इजिप्ट का। तो ये तो भैया आपके लैंड बॉर्डर्स हो गए किसके, इसराइल के। इसराइल का जो सबसे इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक और टेक्नोलॉजिकल सेंटर है वो है उसकी आप कह सकते हो कैपिटल तेल अवीव, लेकिन पॉलिटिकल जो गवर्नमेंट कैपिटल मानी जाती है इसराइल की वो है जेरूसलम। और जेरूसलम के ऊपर जो इसराइल की प्रोमिनेंस है उसको उतना ज्यादा ओपनली इंटरनेशनल रिकॉग्निशन अब तक नहीं मिल पाया है। और जेरूसलम इतनी इंपॉर्टेंट सिटी इसलिए हो जाती है दोस्तों क्योंकि जेरूसलम के साथ तीन धर्म जुड़े हैं, एक तो जुडाइज्म जुड़ा हुआ है, एक इस्लाम जुड़ा हुआ है और एक क्रिश्चियनिटी जुड़ा हुआ है। तो वैसे तो जेरूसलम को एक इंटरनेशनल सिटी बनाने की बात की गई थी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद, लेकिन अभी के लिए जेरूसलम पे जो ओवरऑल कब्जा आ गया है वो किसका आ गया है, इसराइल का आ गया। आगे बात करते हैं, 1947 में हुआ ये कि यूनाइटेड नेशंस ने एक प्लान अडॉप्ट किया, एक पार्टीशन प्लान फॉर पेलेस्टीन। इस पार्टीशन प्लान फॉर पेलेस्टीन को देखने से पहले, ये जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर की बात की जो कंडीशन है इसको देखने से पहले पहले तो हम लोग ये देखते हैं कि दोस्तों फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद क्या हुआ। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर आपको पता है 1914 से लेके 1918 तक चला। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर क्यों लड़ा जा रहा था, ये अगर आपने मेरी स्पेक्ट्रम मॉडर्न history की देखी तो मैंने आपको बता रखा है कि जो कॉलोनीज थी फ्रांस, यूएस, यूके, ये सब अपने अपने कॉलोनियल एम्पायर्स को सेफगार्ड करने के लिए लड़ रही थी। तो जब वर्ल्ड वॉर वन खत्म हुआ, एक बहुत बड़ी ताकत कोलैप्स कर गई जिसका नाम था ओटोमन एम्पायर। और ओटोमन एम्पायर बहुत से हिस्सों में टूट गया और उसमें एक हिस्सा था जो कि बना उस समय का पेलेस्टीन। जो नदी थी जॉर्डन, उस जॉर्डन नदी के वेस्ट में जितना भी हिस्सा बोला गया वो बोला गया पेलेस्टीन का हिस्सा। और इस पेलेस्टीन के हिस्से में ब्रिटेन ने बोला कि चलो भाई हम लोग एक होम बना देते हैं ज्यूइश पीपल का। देखिए ज्यूइश एक ऐसी कम्युनिटी है ना जिसको हर जगह से खदेड़ा गया है, हर जगह से मारा गया है, और हमेशा से ज्यूइश पीपल ने अपने लिए एक जगह मांगी है। इन्हें जगह मिली नहीं तो कभी यूरोप मांग रहे थे, कभी अमेरिका भाग रहे थे। तो फाइनली ब्रिटेन ने बोला कि चलो ठीक है, बंदर बांट हो ही रहा है, सारी की सारी टेरिटरीज एक इधर उधर बांटी जा रही, तो एक काम करते हैं, ये जॉर्डन के वेस्ट वाला जो इलाका है, और आप देखिए इस पूरे इलाके में इतना जो इलाका है, इस इलाके में बोला गया कि भाई ज्यूज को हम लोग एक बड़े स्केल पे हम लोग सेटल करेंगे। अब आप अगर इस इलाके को देखो दोस्तों तो चारों तरफ ये अरब कंट्रीज से घिरा हुआ है। चाहे आप इजिप्ट की बात कर लीजिए, चाहे ट्रांस जॉर्डन की बात कर लीजिए, इसको आज की डेट में जॉर्डन कहा जाता है, चाहे आप सीरिया की बात कर लीजिए, सऊदी अरेबिया की, इराक की, लेबनान की, ये सब अरब स्टेट्स हैं। और क्या अरब स्टेट्स को पसंद आएगा कि पेलेस्टीन, जहां पे मेजर पॉपुलेशन मुस्लिम की है, वहां पे आप एक दूसरे धर्म वाले ज्यूज को सेटल कर दो? ऑब्वियस सी बात है, ये पसंद नहीं आएगा। लेकिन ब्रिटेन ने, चूंकि ब्रिटेन को इस पेलेस्टीन वाले इलाके की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई थी कि हाँ भाई इस इलाके का बंटवारा, इस इलाके में सेटलमेंट ब्रिटेन देखेगा, तो ब्रिटेन ने बोला कि ठीक है भाई ज्यूइश पीपल को यहाँ स्टैब्लिश कर देते हैं, जब तक यहाँ पे ओरिजिनली रहने वाले सिविल, यहाँ पे जो ओरिजिनली वाले नॉन ज्यूइश कम्युनिटीज हैं उनके सिविल और रिलीजियस राइट्स ना वायलेट हो। तो ब्रिटेन ने बोला फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म होने के बाद कि ये वाली जो टेरिटरी है जो कि मैंने यहाँ पे लाल से दिखा रखी है, इस इलाके में हम लोग ज्यूइश पीपल को स्टैब्लिश करेंगे, इस बात को ध्यान रखते हुए कि जो नॉन ज्यूइश पॉपुलेशन है उनके economic, social, cultural rights, religious rights violate ना हो जाए। और बंदर बाट हर जगह हो रहा था। ये जो ऑरेंज वाली पूरी की पूरी टेरिटरी है इसमें इंग्लैंड को मिला था कुछ करने को, सीरिया में फ्रांस वाले बवाल मचा रहे थे, इराक में ब्रिटिश वाले बवाल मचा रहे थे। तो इस तरीके की चीजें उस समय पर हो ही रही थी, क्योंकि सब कॉलोनीज थी। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ था तो बड़ी बड़ी ताकतें इन कॉलोनीज को अपने बीच में बांट रही थी उस समय पे। तो ये जो पेलेस्टीन वाला इलाका है, यहाँ पे जो ज्यूइश पीपल थी इनकी एंट्री बहुत पहले ही हो चुकी थी, बट जैसे तैसे ये वहां पे सर्वाइव करते रहे। वहां पे मुस्लिम पॉपुलेशन भी थी, ज्यूइश पॉपुलेशन भी थी, सब कुछ चलता रहा। जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ 1945 में, उसके बाद 1947 में यूनाइटेड नेशंस एक प्लान को लेकर आया। अब तक इस पेलेस्टीन वाले इलाके में, ये जो यहां पे आपको रेड रंग से नजर आ रहा है, ये वाला इलाका, इस इलाके में ज्यूइश पॉपुलेशन अच्छी खासी आ चुकी थी और मुस्लिम पॉपुलेशन भी अच्छी खासी थी। तो यूनाइटेड नेशंस में एक प्रपोजल लाएगा कि एक काम करते हैं, ये जो इलाका है रेड वाला, इसको दो हिस्सों में तोड़ देते हैं। एक हिस्से में ज्यूइश डोमिनेंट हो जाएंगे और एक हिस्से में अरब डोमिनेंट हो जाएंगे। और ये जो जेरूसलम बेथलेहम वाला जो इलाका है, इसको हम लोग इंटरनेशनल सिटी बना देंगे। अब देखिए दोस्तों, यहां पे जेरूसलम यहां कहीं है, जेरूसलम को हम इंटरनेशनल सिटी बना देंगे। इस पेलेस्टीन इलाके को हम दो भागों में तोड़ देते हैं, यूनाइटेड नेशंस ने बोला, एक भाग में ज्यूइश को डोमिनेट रख देते हैं और दूसरे भाग में जो पेलेस्टीनियंस है उनको डोमिनेट रख देते हैं। अब जो ज्यूइश लीडरशिप थी उसके पास दुनिया में कहीं भी जाने की जगह नहीं थी, उनको पहली बार एक जमीन मिली थी जो वो कह सकते थे कि उनकी थी। तो ज्यूइश पॉपुलेशन ने बोला कि ठीक है भाई हम मानते हैं। तो पेलेस्टीन की जो ज्यूइश लीडरशिप थी उन्होंने इस यूनाइटेड नेशंस के 1947 के प्लान को मान लिया और अरब लीडर्स ने इस प्लान को रिजेक्ट कर दिया।
तो ये जो यूएन पार्टीशन प्लान था ना पैलेस्टीन का, इसके अंदर देखिए क्या हो रहा है। ये जो हल्के वाले इलाके हैं ये आते हैं ज्यूइश के अंदर। तो ये जो पूरा इलाका है जो मैं रेड रेड से डॉट लगा रहा हूं, ये बेसिकली पूरा का पूरा ज्यूइश पॉपुलेशन के अंदर आ गया। और जो थोड़े से डार्क इलाके हैं वो आ रहे हैं अरब स्टेट्स के अंदर। और ये है जेरूसलम इंटरनेशनल सिटी, ये वाली बीच में। यहां पे ना पूरी तरीके से ज्यूइश की चलेगी ना पूरी तरीके से अरब स्टेट्स की चलेगी, तो इंटरनेशनल रिकॉग्निशन के बीच में ये आइडिया रहेगा। तो ये यूएन पार्टीशन प्लान आया। तो आप देखिए इजराइल के जो बनने की शुरुआत हुई वो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद हुई। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद लीग ऑफ नेशंस बना था, ब्रिटेन को पैलेस्टीन के हिस्से का इलाका दिया गया और जॉर्डन से वेस्ट वाले इलाके को पैलेस्टीन बना दिया और बाकी का जॉर्डन बन गया और उस पैलेस्टीन के इलाके में ज्यूइश को सेटल कर दिया गया। उनका अपोजिशन होने लगा। 1947 में जब पार्टीशन प्लान लाया गया, ज्यूइश ने बोला कि ठीक है हम खुश हैं पार्टीशन प्लान से, अरब्स ने बोला हम पार्टीशन प्लान को नहीं मानते, ये सिर्फ पैलेस्टीनियंस की जमीन है। और जैसे ही पैलेस्टीनियन प्लान आया दोस्तों 1948 में जो ज्यूइश लीडरशिप थी, जो ज्यूइश एजेंसी थी इस पैलेस्टीन के इलाके में, उसने बोला कि we declare independence of the state of Israel. मतलब अब हम एक इंडिपेंडेंट स्टेट है, इंडिपेंडेंट कंट्री है। और जैसे ही ज्यूइश एजेंसी की तरफ से ये स्टेटमेंट आया, 1948 का अरब इजरायली वॉर शुरू हो गया। मतलब कि आप एक बार इजराइल को जरा इस नक्शे में देखो दोस्तों, ये है आपको इजराइल दिख रहा है यहाँ पे। ये इजराइल चारों तरफ से, यहाँ पे इजराइल, ये चारों तरफ से डेंजरस कंट्री से घुरा हुआ है। इस तरफ जॉर्डन है, इस तरफ सीरिया है, इस तरफ लेबनान है, नीचे की तरफ इजिप्ट है, ये सारी की सारी अरब कंट्रीज वो घेर के वो इजराइल पे अटैक कर रही है। इनफैक्ट ये जो अभी का पूरा का पूरा इलाका है इजराइल का, ये भी पूरी तरीके से इजराइल के पास नहीं था। यहां पे मैं आपको ऑलरेडी इस मैप में दिखा चुका हूं कि कुछ हिस्सा इजराइल के कंट्री में रखने की कोशिश की गई, ज्यूइश स्टेट, कुछ हिस्सा अरब्स के हिस्से में रखने की कोशिश की गई। फाइनली 1948 की होगी लड़ाई और ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे जो अरब्स हैं और जो आपके इजरायली पीपल हैं वो बड़ी हिम्मत के साथ लड़ेंगे। अब आप देखो दोस्तों कि जब 1948 का यह अरब इजरायली वॉर खत्म होगा, खिचड़ी सी पकी हुई होगी यहाँ पे, तो जो West Bank और गाजा पट्टी का इलाका है वो अरब स्टेट्स के पास चला जाएगा और जितना इलाका पार्टीशन प्लान के चलते इजराइल को दिया गया था उतना इलाका इजराइल के पास रहेगा। लेकिन West Bank और गाजा पट्टी ये चला जाएगा किसके पास? ये चला जाएगा आपका अरब स्टेट्स के पास। तो ये रहा West Bank, ये अरब स्टेट्स के पास, और यहां पे है ये जो गाजा पट्टी, ये जो Gaza Strip है, ये लाल लाल में दिख रही है आपको, ये चली जाएगी किसके पास? अरब स्टेट्स के पास। तो West Bank आपको नजर आ गया, इधर इतने में है आपका West Bank, मैं अपने रेड रंग से डॉट लगा रहा हूं। तेल अवीव कैपिटल है, ये है Golan Heights. Golan Heights अभी इजराइल के कब्जे में नहीं है, लेकिन Golan Heights इजराइल के कब्जे में कब आएगी? जब होगा 1967 का सिक्स डे वॉर।
ये जब 1967 का सिक्स डे वॉर होगा ना, जॉर्डन और इजिप्ट को लगा कि हम बहुत आराम से हरा देंगे ब्रिटिशर्स को। इस वॉर की शुरुआत कैसे हुई, जैसे कि मैंने बताया था कि ये वाली जो वाटर बॉडी थी, जो कि जिससे कनेक्शन था रेड सी का आपका इसराइल से, इस वाटर बॉडी को ब्लॉक करने की कोशिश की इजिप्ट ने, और जंग तो यहाँ पे छिड़नी ही थी। इस जंग के बाद इसराइल को काफी फायदा हुआ। पूरा का पूरा West Bank, पूरा का पूरा Golan Heights, पूरी की पूरी गाजा पट्टी पे कब्जा कर लिया इसराइल वालों ने, पूरी तरीके से घुस के बैठ गए वो। और उसके बाद Golan Heights में और ईस्ट जेरूसलम में अब तक अपने ऑक्यूपेशन को पूरी तरीके से लीगल बना चुके हैं इसराइल वाले। बहुत सारे लेजिस्लेटिव एक्ट्स को ये पास कर चुके हैं और इजरायली लॉ Golan Heights में भी अप्लाई हो चुका है और ईस्ट जेरूसलम में भी अप्लाई हो चुका है। ये इलाके पूरी तरीके से इसराइल के कंट्रोल में आ गए हैं। हालांकि जो गाजा पट्टी वाला इलाका है वो इसराइल ने छोड़ दिया। जब इसके बारे में फिर से देखते हैं, ये जो पूरा का पूरा इश्यू है ना दोस्तों, ये बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है। 1948 के जो अरब इसराइल वॉर था उसके आते हैं। 1949 में कुछ आर्मिस्टिस लाइन साइन हुई। मैंने आपको बताया ना कि 1947 में आया यूएन का पार्टीशन प्लान। 1948 में उस पार्टीशन प्लान को एक्सेप्ट करके इसराइल ने बोल दिया कि अब हम एक अलग कंट्री, और अटैक कर दिया किसने, अरब कंट्रीज ने। और उसके बाद आएंगे 1949 में आर्मिस्टिस लाइन। आर्मिस्टिस लाइन में क्या होगा कि देखिए, ज्यूइश लीडरशिप एंड पैलेस्टीन ने बोल दिया 14 मई 1948 को हम एक अलग कंट्री है, इनके ऊपर अटैक हो गया। इसराइल वर्सेस 5 अरब आर्मीज आपस में लड़ रही थी, फाइटिंग खत्म हुई 1949 में, बहुत सी जगह पे सीज फायर हुए और एक आर्मिस्टिस लाइन खींच गई। वो आर्मिस्टिस लाइन यहाँ पे आपको डॉटेड से नजर आ रही है। तो देखिए, लेबनान के पूरे बॉर्डर से आर्मिस्टिस लाइन है, सीरिया के साथ आर्मिस्टिस लाइन है, West Bank के चारों तरफ आर्मिस्टिस लाइन है, गजा पट्टी के चारों तरफ आर्मिस्टिस लाइन है, इजिप्ट और जॉर्डन से भी आपको आर्मिस्टिस लाइन नजर है। जो डॉटेड लाइन है ना, इस तरीके वाली लाइन, ये है आपकी आर्मिस्टिस लाइन। वो 1979 में आर्मिस्टिस लाइन इस तरीके से खींची कि जो पूरा का पूरा West Bank का इलाका था ना, ये, ये जॉर्डन के कब्जे में आ गया। तो this whole West Bank was under the control of Jordan. और ये जो पूरी की पूरी गाजा पट्टी थी ये किसके कब्जे में आ गई, ये इजिप्ट के कब्जे में आ गई। चलिए ठीक है, 1948 में ये हुआ। अब इसराइल को यह पता चल चुका था कि आगे आने वाले समय में कभी ना कभी एक मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट होगा ही, तो इसराइल अपने आप को बहुत तेजी से मिलिटरीली डेवलप करने लगा। 1967 में जिस बात का इसराइल को डर हुआ था वही हुआ। रेड सी से जो उनका एक्सेस था उसको इजिप्ट ने ब्लॉक करने की कोशिश की, उन्होंने ब्लॉक किया भी। और भैया हुआ उन्नीस सौ सड़सठ का जबरदस्त वॉर, और उस उन्नीस सौ सड़सठ के वॉर में पूरा का पूरा सिनाई पेनिनसुला इजिप्ट का किसके हाथ में चला गया, इसराइल के हाथ में चला गया। तो ये जो पूरा का पूरा सिनाई पेनिनसुला है नीचे का, ये पूरा का पूरा इसमें इसराइल ने कब्जा कर लिया जो इजिप्ट का था। इजिप्ट को तो झटका लग गया कि हुआ तो हुआ क्या।
गाजा पट्टी पे कब्जा हो गया आपका इसराइल का। गाजा पट्टी कहाँ दिख रही है आपको? ये जो छोटी सी पट्टी दिख रही है ना आपको, ये गाजा पट्टी है। तो पहले इस पे इजिप्ट का कब्जा था, अब इस पे इसराइल ने कब्जा कर लिया। तो West Bank, East Jerusalem, Syrian Golan Heights, इस सब पे इसराइल का कब्जा हो गया। तो ये West Bank जिसके ऊपर घुस के बैठे थे आपके जॉर्डन वाले, इस पे कब्जा। ये पूरा का पूरा जेरूसलम इंक्लूडिंग ईस्ट जेरूसलम, इस पे इसराइल का कब्जा। ये पूरा का पूरा Golan Heights का इलाका जो कि पहले सीरिया के अंदर था, इसके ऊपर इसराइल कब्जा। मतलब जबरदस्त तरीके से उन्नीस सौ सड़सठ का वॉर जीता किसने? इसराइल ने। ओके, तो उसके बाद इसराइल के पास कौन कौन सा इलाका आ गया? Land occupied by Israel after 1967। देखिए पूरा सिनाई पेनिनसुला, इजिप्ट की तो कमर ही टूट गई थी कि भाई ये क्या हो गया, पूरा का पूरा गाजा पट्टी इसराइल के अंदर चला गया। West Bank, Jerusalem, Golan Heights, everything was under the control of Israel. Israel की जो टेरिटरी थी ना, तीन गुना हो गई 1967 के वॉर के बाद। फिर भाई जब सिनाई पेनिनसुला पे कब्जा लिया इसराइल ने, अब इसराइल को भी पता था कि चीजें बड़ी गड़बड़ा गई और इजिप्ट इतनी आसानी से सिनाई पेनिनसुला छोड़ेगा नहीं, तो सिनाई पेनिनसुला के चलते लड़ाई आगे होगी ही होगी। तो कहीं ना कहीं इसराइल ने इस बात को पहले ही एसेस कर लिया था कि सिनाई पेनिनसुला हमको छोड़ना पड़ेगा, नहीं तो इजिप्ट वाले बार बार लड़ेंगे। तो धीरे धीरे करके इजिप्ट के साथ इनके निगोशिएशंस बने और 1982 में इसराइल और इजिप्ट के बीच में एक पीस ट्रीटी हुई और इस पीस ट्रीटी के चलते सिनाई पेनिनसुला इजिप्ट को वापस मिल गया। और इजिप्ट ने भी बोला कि ठीक है भाई, हमारा जो इसराइल के साथ बॉर्डर है वो ये है, तो this is the border of Egypt with Israel, और अब इस बॉर्डर के इस तरफ हम लोग नहीं आएंगे, इस तरफ इसराइल है, इसराइल की जो टेरिटोरियल सोवरेनिटी इसको हम लोग मानेंगे। इजिप्ट को भी समझ में आ गया कि ये पागल देश है इसराइल, इससे कौन लड़ेगा, तो भैया इसके साथ पीस कर लो। तो 1982 में इसराइल और इजिप्ट की पीस ट्रीटी हो गई। अब इस पीस ट्रीटी के थ्रू एम्बेसी नहीं खोली गई, बट कहीं ना कहीं इजिप्ट ने डर के मारे ये तो एक्सेप्ट कर लिया कि भैया ये है land border, तुम अपनी साइड और हम अपनी साइड, सीधी बात। ओके, फिर ये जो Gaza Strip थी, ईस्ट जेरूसलम थी और Golan Heights थी, इनका कब्जा किसके पास आ गया? इसराइल के पास आ गया। कहीं ना कहीं इसराइल ने गाजा पट्टी का जो कब्जा है वो वापस दे दिया था हिजबुल्लाह नाम के टेररिस्ट ग्रुप को। अब कुछ लोग इसको टेरर ग्रुप बोलते हैं, कुछ लोग नहीं बोलते हैं, भाई उसके लिए मुझे क्रिटिसाइज मत करिएगा, बट अभी के लिए जो गाजा पट्टी वाला इलाका है, यहां से अक्सर कर इसराइल की जो मेन लैंड है उसमें गोलाबारी होती, बमबारी होती, तो गाजा पट्टी से जो हिजबुल्लाह के कमांडर्स हैं वो इसराइल में बम फेंकेंगे, इसराइल वाले इधर से उधर फेंकेंगे, तो इस तरीके की लड़ाइयां अक्सर कर होती रहती हैं। तो भैया 1982 में इसराइल और इजिप्ट की पीस ट्रीटी हो गई। सिनाई पेनिनसुला जिसको पहले कब्जा लिया था इसराइल ने, वो इजिप्ट को कर दिया गया वापस। फिर बात आते हैं 1994 को। जॉर्डन दूसरा अरब स्टेट बना जिसने इसराइल को रिकॉग्नाइज किया और उसके साथ अपने land border को फिक्स किया। और जब अपने land border को फिक्स किया गया, देखिए पहली बात तो दोस्तों ये है कि ना इजिप्ट ने और ना ही जॉर्डन ने इसराइल को एक अलग कंट्री आइडेंटिफाई किया। बट 1967 के वॉर में इजिप्ट और जॉर्डन दोनों बुरी तरीके से हारे थे इसराइल के। तो इसराइल के साथ उन्होंने जो अपनी बाउंड्री थी उसको तो बना ही लिया। इसराइल और लेबानन की कोई फॉर्मल पीस ट्रीटी नहीं हुई, बट जो आर्मिस्टिस लाइन बनी थी ना 1949 में, वो आज भी चलती है। तो इसराइल और लेबानन की ये वाली जो बाउंड्री है, ये आर्मिस्टिस लाइन बनी थी 1949 में, याद हो जब मैंने बताया था 47 में पार्टीशन प्लान आया, 48 में अरब इजरायली वॉर हुआ, और उसके बाद जो आर्मिस्टिस लाइन बनी वही नॉर्दर्न बॉर्डर है इसराइल का। तो लेबानन और इसराइल में कोई बाउंड्री डिस्प्यूट नहीं है, बट Golan Heights को लेके सीरिया के साथ इसराइल का एक बहुत बड़ा बाउंड्री डिस्प्यूट है, जो कि अभी भी खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। ठीक है, तो ये बात हो गई। अभी के लिए डिस्प्यूटेड टेरिटरी कौन कौन सी है? डिस्प्यूटेड टेरिटरी है दोस्तों West Bank, गाजा पट्टी और ईस्ट जेरूसलम। अगर आप इधर बात करो तो ये पूरा का पूरा West Bank, अब इस West Bank के अंदर बहुत से पैलेस्टीनियन रहते हैं, लेकिन पूरा का पूरा West Bank किसके कंट्रोल में? इसराइल कंट्रोल में। गाजा पट्टी आप कह सकते हो कि यहाँ पे हिजबुल्लाह जो ग्रुप है वो डोमिनेंट है, पूरी तरीके से इसराइल कंट्रोल में नहीं है। जो जेरूसलम है, ईस्ट जेरूसलम, ये पूरा तरीके से इसराइल कंट्रोल में। तो इंटरनेशनली देखा जाता है कि West Bank, ईस्ट जेरूसलम और गाजा पट्टी ये इसराइल के कंट्रोल में है, ठीक है ना। बट बहुत सारे इंटरनेशनल कंट्रीज है, बहुत सारे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसने इस ऑक्यूपेशन को वैलिड नहीं माना है, इस ऑक्यूपेशन को लीगल नहीं माना। उनको यह मानना है कि इसराइल ने इलीगली कब्जा रखा है इस हिस्से को। अभी के लिए देखा जाए दोस्तों तो ये पूरा का पूरा जो ये West Bank का इलाका है, अगर आप इसकी बात करो, एक मिनट में मार्कर खोल देता हूं, वैसे तो पहले मैंने पढ़ाया, फिर से बताता हूं। ये जो पूरा West Bank का इलाका है, इस इलाके में छोटे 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 पॉकेट्स में पैलेस्टीनियन बसे हुए हैं, लेकिन ओवरऑल इस जॉर्डन के बाउंड्री को और ओवरऑल एक बड़े हिस्से को कब्जा किसने रखा है? इसराइल ने कब्जा रखा है। तो ये था इसराइल का मैप दोस्तों। मेरा ऑब्जेक्टिव बस ये था कि आसपास के नेबरहुड में कंट्रीज कौन-कौन सी हैं और कौन-कौन सी वो सेंसिटिव जगह है जो अक्सर के न्यूज में रहती हैं, और इसीलिए मैंने आपके साथ ये चीज डिस्कस की। आगे आने वाले समय में वो जगहें जो न्यूज में उनकी 5 से 10 मिनट की वीडियोस उनके मैप को डिस्प्ले करते हुए भी मैं लेके आऊंगा। तो आप मुझे बताइएगा जरूर कि आपको वीडियोस कैसी लग रही। Thank you for watching friends, have a great day, good bye.